आप सभी दोस्तों का आज के वीडियो में स्वागत है। दोस्तों आज के वीडियो में हम समझने वाले हैं कि सीमांकन के खिलाफ क्या कार्रवाई करें, सीमांकन निरस्त होगा या नहीं होगा, सीमांकन निरस्त होगा तो कैसे होगा और सीमांकन निरस्त नहीं होगा तो क्यों नहीं होगा। ठीक है, तो इस ग्राफ के माध्यम से हम सब कुछ समझने वाले हैं। इस ग्राफ में जो नाम लिखे हुए हैं ये सभी काल्पनिक नाम है, केवल आपको समझाने के लिए इन नाम का उपयोग किया है। तो आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और इस वीडियो को फटाफट लाइक कर दीजिए, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से आपको मिलती है सरल और आसान भाषा में कानून की नई नई जानकारी। तो आइए समझ लेते हैं कि सीमांकन निरस्त कैसे करवाया जाता है और सीमांकन निरस्त करवाने की पूरी प्रक्रिया क्या रहती है। ठीक है, तो इसके लिए हमें थोड़ा सा यह समझना होगा कि सीमांकन किस प्रकार से विधिवत होता है और अगर वह सीमांकन विधिवत नहीं होता है तो उस सीमांकन को कैसे निरस्त करवाया जा सकता है। तो देखिए यहाँ पर यह एक व्यक्ति है श्यामलाल, ठीक है, और यह श्यामलाल का खेत है और ये लोग जो है ये श्यामलाल के पड़ोसी कृषक है। अब होता यह है कि सीमांकन कब करवाया जाता है, है ना। तो सबसे पहली समस्या जो आती है वह समस्या यह आती है कि किसी भी व्यक्ति की मेड़ को लेकर अगर कोई व्यक्ति विवाद करता है ना, कोई पड़ोसी कृषक अगर किसी किसान की मेड़ को लेकर अगर कोई विवाद करता है तो ऐसी स्थिति में सीमांकन करवाया जाता है, या फिर किसी किसान की ज़मीन पर कोई व्यक्ति आकर कब्जा कर लेता है या किसी हिस्से को दबा लेता है तो ऐसी स्थिति में सीमांकन करवाया जाना ज़रूरी रहता है। तो अब यहाँ पर स्थिति यह बन रही है कि यह श्यामलाल और रामलाल जो है इन दोनों के बीच में इस मेड़ को लेकर विवाद चल रहा है। श्यामलाल का कहना है कि इस श्यामलाल की जो मेड़ है यहाँ तक है और रामलाल जो कहता है कि ये यहाँ तक नहीं है, रामलाल यहाँ तक बैठा हुआ है या इसका जो खेत है ये यहाँ पर है। तो ऐसी स्थिति में श्यामलाल जो है यह क्या करता है कि यह तहसीलदार महोदय के समक्ष आवेदन पत्र प्रस्तुत करता है। ठीक है ना। अब इसको अपन एक कहानी के माध्यम से अगर समझेंगे तो हमें आसानी से समझ में आएगा। ठीक है, तो आप वीडियो को तो फटाफट लाइक कर ही देना। ठीक है, तो अब श्यामलाल जो है ये क्या करता है कि तहसीलदार महोदय के समक्ष आवेदन पत्र प्रस्तुत करता है। उस आवेदन पत्र के साथ में अपनी ज़मीन का खसरा लगाता है, बीवन लगाता है और वर्तमान नक्शा भी संलग्न करता है। तहसीलदार महोदय जो है ये आवेदन प्रस्तुत होने के बाद में क्या करते हैं कि एक आदेश पारित करते हैं, प्राथमिक आदेश रहता है और उस आदेश में यह लिखा हुआ रहता है कि श्यामलाल ने जो है इस न्यायालय के समक्ष आवेदन पेश किया है, इसलिए राजस्व निरीक्षक महोदय और पटवारी महोदय मौके पर जाए और श्यामलाल की ज़मीन का विधिवत सीमांकन करें। तो अब आपको इसको बड़े अच्छे तरीके से यहाँ से समझना है। ठीक है ना। अब विधिवत क्या होता है उसको अगर आप समझ गए तो आप किसी भी सीमांकन को चुनौती दे सकते हैं, किसी भी सीमांकन को निरस्त करवा सकते हैं। ठीक है ना। तो देखिए विधिवत सीमांकन जो होता है वह यह होता है कि जब तहसीलदार महोदय के समक्ष कोई आवेदन आया तो राजस्व निरीक्षक महोदय को उस सीमांकन को करना है और उस सीमांकन में सभी पड़ोसी कृषकों को सूचना पत्र देना जरूरी है। जैसे कि धन्नालाल को सूचना पत्र दिया जाएगा, रामलाल को सूचना पत्र दिया जाएगा, पन्नालाल को सूचना पत्र दिया जाएगा और शिवलाल को भी सूचना पत्र दिया जाएगा। साथ साथ श्यामलाल को भी उस सीमांकन का सूचना पत्र दिया जाएगा कि आपकी ज़मीन का इतनी इतनी दिनांक को सीमांकन किया जाना है। ठीक है, अब सूचना पत्र कैसे दिया जाता है, तो देखिए राजस्व निरीक्षक महोदय पटवारी महोदय को भी निर्देशित कर सकते हैं और पटवारी जो है ये कोटवार के माध्यम से इन सभी लोगों को सूचना पत्र तामील करवा सकते हैं। तो देखिए राजस्व निरीक्षक महोदय जो है इनके माध्यम से पटवारी महोदय को और पटवारी महोदय के माध्यम से कोटवार को या पटवारी महोदय स्वयं भी यह तामील करवा सकते हैं। तो यह जो नोटिस रहेगा, यह जो सूचना पत्र रहेगा, वह सूचना पत्र इस धन्नालाल को दिया जाएगा क्योंकि श्यामलाल के खेत का पड़ोसी है। ठीक है, उसके बाद में इस पन्नालाल को भी दिया जाएगा क्योंकि यह भी श्यामलाल का पड़ोसी है। इस शिवलाल को भी दिया जाएगा क्योंकि यह भी इस श्यामलाल का पड़ोसी है और इस रामलाल को भी दिया जाएगा क्योंकि यह भी इस श्यामलाल के खेत का पड़ोसी है। ठीक है, अब इस प्रकार से इन सभी लोगों को अर्थात इन चार लोगों को, पड़ोसी कृषकों को, या अगर इस श्यामलाल की ज़मीन पर इनके अतिरिक्त अन्य किसी व्यक्ति का भी कब्जा है तो उस व्यक्ति को भी उस सीमांकन का सूचना पत्र दिया जाना जरूरी है। ठीक है, तो यह हो गई पहली प्रक्रिया। अब मान लिया जाए कि अगर इस प्रक्रिया में रामलाल को सूचना पत्र नहीं दिया जाता है, हम मान रहे हैं ना कि रामलाल को सूचना पत्र नहीं दिया जाता है या इसको सूचना पत्र तो दिया जाता है लेकिन यह अगर गांव में नहीं मिलता है या इसके घर पर कोई नहीं मिलता है, तो ऐसी स्थिति में उस सूचना पत्र पर किसी भी बात का अंकन नहीं करते हुए कि रामलाल के उस पर हस्ताक्षर क्यों नहीं है और उसको सूचना पत्र क्यों नहीं दिया गया, अगर ऐसा होता है तो यह भी रामलाल के लिए सीमांकन को चुनौती देने का अर्थात उसको निरस्त करवाने का एक आधार हो सकता है। ठीक है, अब दूसरी बात रहती है कि जब सबको नोटिस दे दिए जाते हैं या इनमें से कोई सूचना पत्र देने से बच जाता है और अगर राजस्व निरीक्षक महोदय ने कोई दिनांक फिक्स कर दी है, कोई दिनांक निश्चित कर दी है कि इस दिनांक को श्यामलाल की जो ज़मीन है इस ज़मीन का सीमांकन किया जाना है और उस दिनांक को राजस्व निरीक्षक महोदय या पटवारी महोदय जो है ये उस दिनांक को उपस्थित नहीं होते हैं। ठीक है, उस दिनांक को उपस्थित नहीं होते हैं और बाद में उस सूचना पत्र में पुनः तारीख चेंज कर दी जाती है, बदल दी जाती है और उस दिनांक को इनके द्वारा सीमांकन किया जाता है। ठीक है, तो ऐसी स्थिति में भी उस सीमांकन को पड़ोसी कृषक, चाहे वह रामलाल हो या कोई अन्य कृषक हो, वे उस सीमांकन को चुनौती दे सकते हैं, उसको निरस्त करवा सकते हैं, क्योंकि सूचना पत्र में जो दिनांक दी थी उस दिनांक को सीमांकन नहीं किया गया है। ठीक है, तो ये दो आधार हो गए। इसके अलावा यदि अगर निश्चित तारीख को ही राजस्व निरीक्षक महोदय और पटवारी महोदय के द्वारा सीमांकन किया जाता है, ठीक है, इनके द्वारा जो तारीख निश्चित की थी, यदि उसी तारीख को इनके द्वारा श्यामलाल की ज़मीन का सीमांकन किया जाता है और ऐसी स्थिति में यदि किसी भी पड़ोसी कृषक के द्वारा मौके पर अगर किसी प्रकार की कोई आपत्ति की जाती है, जैसे कि अगर श्यामलाल की जो ज़मीन है उसका सीमांकन जो किया जा रहा है वह जो है स्थायी मेड़ों से नहीं किया जा रहा है। स्थायी मेड़ों से मतलब होता है कि या तो सरकारी कांकड़ से की जाए या किसी सरकारी रास्ते से की जाए या पुराने ऐसे निशान से की जाए जो कि स्थायी निशान हो और उनके आधार पर कई बार सीमांकन किया गया हो और वह सीमांकन जो है हमेशा सही रहा हो। ठीक है, तो इस प्रकार का सीमांकन अगर राजस्व निरीक्षक महोदय और पटवारी महोदय के द्वारा नहीं किया जाता है और इस प्रकार की आपत्ति अगर किसी पड़ोसी कृषक के द्वारा ली जाती है तो उस आपत्ति का निराकरण राजस्व निरीक्षक महोदय को मौके पर करना चाहिए। ठीक है, और अगर इसके अलावा भी अगर किसी अन्य पड़ोसी कृषक की किसी भी प्रकार की कोई आपत्ति मौके पर प्रस्तुत की जाती है तो उसका निराकरण भी राजस्व निरीक्षक महोदय को करना चाहिए। ठीक है, अगली महत्वपूर्ण बात यह है कि अगर श्यामलाल की ज़मीन का सीमांकन राजस्व निरीक्षक महोदय और पटवारी महोदय के द्वारा किया जाता है तो ऐसी स्थिति में उनके द्वारा फील्ड बुक बनाई जानी जरूरी है। अब फील्ड बुक क्या होती है उसको भी हम थोड़ा सा समझ लेते हैं। देखिए, फील्ड बुक का मतलब ये होता है कि श्यामलाल की ज़मीन का जो सीमांकन किया गया तो ये सीमांकन किस दिशा से शुरू किया गया, पॉइंट कहाँ पर बनाए गए, जैसे कि ये ये हिस्सा जो है इसको भाग ए दिया जाएगा कि ए से बी का सीमांकन किया गया जिसमें इतना इतना एरिया आया, फिर बी से सी का सीमांकन किया गया जिसमें कि इतना इतना एरिया आया, फिर सी से डी का सीमांकन किया गया जिसमें इतना एरिया आया और डी से फिर ए का सीमांकन किया गया जिसमें इतना एरिया आया। इस प्रकार से फील्ड बुक भी बनाई जानी ज़रूरी है। ठीक है, अगर फील्ड बुक राजस्व निरीक्षक महोदय और पटवारी महोदय के द्वारा नहीं बनाई जाती है तो ऐसी स्थिति में भी उस सीमांकन को भी रामलाल चुनौती दे सकता है, अर्थात उसको निरस्त करवाने की कार्रवाई कर सकता है। ठीक है, अब सीमांकन पूर्ण हो जाता है और वहां पर जब राजस्व निरीक्षक महोदय के द्वारा पंचनामा बनाया जाता है श्यामलाल के सीमांकन के संबंध में, तो उस सीमांकन के पंचनामे के साथ में फील्ड बुक, उसके साथ में सूचना पत्र और नक्शा ट्रेस जो रहता है वह भी होना ज़रूरी है। और साथ ही साथ उन सबके आधार पर राजस्व निरीक्षक महोदय और पटवारी महोदय के द्वारा एक प्रतिवेदन बनाया जाएगा और उस प्रतिवेदन को तहसीलदार महोदय के समक्ष प्रस्तुत किया जाएगा। अब तहसीलदार महोदय जो है ये क्या करेंगे, देखिए अब तहसीलदार महोदय जो है इनको क्या करना चाहिए कि तहसीलदार महोदय को जो भी पड़ोसी कृषक है, है ना, जो भी श्यामलाल के पड़ोसी कृषक है या जिनने वहाँ पर मौके पर किसी प्रकार की कोई आपत्ति ली थी और राजस्व निरीक्षक महोदय और पटवारी महोदय ने उस आपत्ति का निराकरण नहीं किया, तो ऐसी स्थिति में या तहसीलदार महोदय को जो भी उचित लगता है उस स्थिति में इन सभी पड़ोसी कृषकों को सुनवाई का अवसर दिया जाएगा। सुनवाई का अवसर दिया जाना से मतलब होता है कि जो सीमांकन श्यामलाल की ज़मीन का हुआ है, उस श्यामलाल की ज़मीन के सीमांकन के संबंध में अगर धन्नालाल को किसी प्रकार की कोई आपत्ति है या पन्नालाल को किसी प्रकार की कोई आपत्ति है या शिवलाल को किसी प्रकार की आपत्ति है या रामलाल को किसी प्रकार की कोई आपत्ति है, तो वह आपत्ति तहसीलदार महोदय के समक्ष प्रस्तुत कर सकते हैं। और उस आपत्ति की सुनवाई करने के बाद में तहसीलदार महोदय जो है ये उस श्यामलाल की ज़मीन का जो सीमांकन राजस्व निरीक्षक महोदय और पटवारी महोदय के द्वारा किया गया है उसकी पुष्टि कर सकेंगे। तो पुष्टि करने से मतलब होता है कि उस सीमांकन को सही या उसको गलत करार दे सकते हैं, ठीक है। लेकिन देखिए, अगर तहसीलदार महोदय को ऐसा लगता है कि पड़ोसी कृषकों की सुनवाई ज़रूरी नहीं है, तो ऐसी स्थिति में भी उस सीमांकन की पुष्टि तहसीलदार महोदय कर सकते हैं, ठीक है। अब यह तो यह बात हुई कि तहसीलदार महोदय को उसकी पुष्टि करनी चाहिए, लेकिन देखिए अगर यहाँ पर तहसीलदार महोदय जो है ये उस सीमांकन की पुष्टि इन पड़ोसी कृषकों की सुनवाई के बाद में नहीं करते हैं या इन पड़ोसी कृषकों को सुनवाई का अवसर दिए बिना ही उस सीमांकन की पुष्टि कर देते हैं, तो इस आधार पर भी रामलाल जो है या पड़ोसी कृषक जो है जो उस सीमांकन से व्यथित है अर्थात उससे दुखी है, वे उसको चुनौती दे सकते हैं, उस सीमांकन को चुनौती दे सकते हैं और उसको निरस्त करवा सकते हैं, ठीक है। तो अब आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा कि आपके पास में किस प्रकार के आधार रहते हैं, उनके आधार पर आप सीमांकन को चुनौती दे सकते हैं। अब देखिए, हम यह समझेंगे कि अब अगर चुनौती देंगे तो simankan ke khilaf kya कार्रवाई होगी, है ना, किस प्रकार की कार्रवाई simankan के खिलाफ होती है और सीमांकन निरस्त होगा या नहीं होगा, और सीमांकन निरस्त होगा तो कैसे होगा। तो आपको यह प्रश्न तो समझ में आ गया होगा कि सीमांकन निरस्त होगा तो कैसे होगा, ठीक है। और यह प्रश्न भी आपको समझ में आ गया होगा कि सीमांकन निरस्त नहीं होगा तो क्यों नहीं होगा, ठीक है। अब आपको दो प्रश्न समझना है कि simankan ke khilaf kya कार्रवाई करें और सीमांकन निरस्त होगा या नहीं होगा, ठीक है। तो देखिए, अब सीमांकन को निरस्त करवाने के लिए जो कार्रवाई होती है वह मध्यप्रदेश भू राजस्व संहिता की धारा 129(5 के तहत होती है, ठीक है। तो देखिए, सीमांकन निरस्त करवाने के लिए इस रामलाल के पास में या जो भी पड़ोसी कृषक उस सीमांकन से दुखी है, व्यथित है, असंतुष्ट है, उनके पास में क्या आधार हो सकते हैं, है ना। तो देखिए, अगर पड़ोसी कृषकों को इस सीमांकन का सूचना पत्र राजस्व निरीक्षक महोदय के द्वारा नहीं दिया गया है या सीमांकन के समय अगर इनके द्वारा कोई आपत्ति प्रस्तुत की गई थी और उसकी सुनवाई भी नहीं की गई है, या फिर जो प्रतिवेदन, जो रिपोर्ट तहसीलदार महोदय के समक्ष प्रस्तुत हुई थी राजस्व निरीक्षक महोदय के द्वारा, उस रिपोर्ट प्रस्तुत होने के बाद में जो व्यथित लोग हैं, जो पड़ोसी लोग हैं, उनको सुनवाई का अवसर न देते हुए उस सीमांकन की पुष्टि तहसीलदार महोदय के द्वारा कर दी गई है। तो ऐसी स्थिति में जो व्यथित पक्षकार है, जैसे कि ये रामलाल जो है यह असंतुष्ट है कि ये सीमांकन जो है ये हुआ, ये गलत हुआ है, तो ऐसी स्थिति में यह रामलाल जो है उपखंड अधिकारी महोदय के समक्ष मध्यप्रदेश भू राजस्व संहिता की धारा एक सौ उनतीस पाँच के तहत आवेदन पत्र प्रस्तुत कर सकता है। ठीक है, अब उपखंड अधिकारी महोदय, एसडीओ महोदय जो है यह क्या करेंगे कि उस आवेदन के आधार पर जो रामलाल ने प्रस्तुत किया है उस आवेदन पत्र के आधार पर इस पन्नालाल को भी सूचना पत्र भेजा जाएगा, इस धन्नालाल को भी सूचना पत्र भेजा जाएगा और इस श्यामलाल को भी सूचना पत्र भेजा जाएगा और इस शिवलाल को भी सूचना पत्र भेजा जाएगा। इस प्रकार से सभी लोगों की सुनवाई करने के पश्चात में अगर उपखंड अधिकारी महोदय को ऐसा लगता है कि श्यामलाल ने जो सीमांकन करवाया था और जिस सीमांकन की पुष्टि तहसीलदार महोदय ने की थी वह सीमांकन सही है, तो ऐसी स्थिति में उस सीमांकन की पुनः पुष्टि उपखंड अधिकारी महोदय कर सकते हैं। अर्थात ये कह सकते हैं कि श्यामलाल ने जो सीमांकन करवाया था वह सही था। ठीक है, या फिर उपखंड अधिकारी महोदय जो है इन सभी लोगों की सुनवाई करने के पश्चात फिर से दल गठित कर सकेंगे और फिर से इस जमीन का फिर से सीमांकन करवा सकेंगे। इसका मतलब ये होता है कि उपखंड अधिकारी महोदय फिर से राजस्व निरीक्षक महोदय और पटवारी महोदय या उपखंड अधिकारी महोदय अगर यह चाहते हैं कि इन लोगों के अलावा दूसरे लोगों की टीम बनाई जाए तो उन लोगों की टीम बनवाकर इस श्यामलाल की ज़मीन का फिर से सीमांकन करवा सकते हैं। और उपखंड अधिकारी महोदय को ऐसा लगता है कि तहसीलदार महोदय ने जो सीमांकन करवाया था वह सीमांकन सही से नहीं हुआ है, तो ऐसी स्थिति में उपखंड अधिकारी महोदय जो है ये क्या करेंगे कि इन सभी लोगों को, जैसे धन्नालाल को, इस पन्नालाल को, इस शिवलाल को, इस श्यामलाल को सूचना पत्र देने के बाद में इस श्यामलाल की ज़मीन का फिर से सीमांकन करवाएंगे और सीमांकन होने के बाद में फिर वापस से इन सभी लोगों को सुनवाई का अवसर देंगे। और अगर उपखंड अधिकारी महोदय को लगता है कि पूर्व में जो सीमांकन हुआ था वह सही था और बाद में जो हुआ था यह भी सही है, तो दोनों सीमांकन को सही मानते हुए उस सीमांकन की पुष्टि कर देंगे। या फिर उपखंड अधिकारी महोदय को ऐसा लगता है कि पूर्व का जो सीमांकन हुआ था वह गलत हुआ था और बाद में जो सीमांकन हुआ है यह सही हुआ है, तो ऐसी स्थिति में बाद वाले सीमांकन की पुष्टि कर देंगे। तो इस प्रकार से सीमांकन को निरस्त करवाया जा सकता है। और अगर उपखंड अधिकारी महोदय के आदेश से भी अगर कोई व्यक्ति संतुष्ट नहीं है तो ऐसी स्थिति में उपखंड अधिकारी महोदय के आदेश के विरुद्ध माननीय उच्च न्यायालय में पिटीशन लगाई जा सकती है और वहां से पुनः सीमांकन के आदेश भी करवाए जा सकते हैं। तो मैं विश्वास रखता हूं कि आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अधिक से अधिक लोगों तक इसको शेयर कर दीजिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।